Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो Video लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे दो stocks की और बात करेंगे बड़ी पिक्चर, the Big Picture. दो stocks, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको इस Video के माध्यम से और प्राइस एक्शन के बेसिक कॉन्सेप्ट्स आपको सीखने को मिलेंगे। तो ध्यान से इस Video को देखें और समझने की कोशिश करें और साथ में रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर बातें करेंगे। और ये दो अलग-अलग कैटेगरी के stocks हैं, तो इनको समझते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पर क्लिक करके। जी हाँ, पहला stock जो आपके सामने आ रहा है वो आएगा मोदीसंस लिमिटेड। बहुत इंपॉर्टेंट ये stock, बहुत ही छोटा stock, माइक्रो कैप का stock. और दूसरा stock जिसकी हम बात करने वाले हैं वो है C Info Systems Limited, Map My India. देखिए इस कंपनी का अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन देखो तो अच्छा खासा मार्केट कैपिटलाइजेशन मैं इसको कहूंगा, मोर देन 7000 करोड़। और आप जैसा मैंने बार-बार आपको कहता है कि भाई ये कंपनी जो है ना, जिनके पास डेटा है, डेटा की बहुत वैल्यू होती है। आप ये देखिए, उस उधार मुक्त कंपनी, जबरदस्त ये कंपनी, लेकिन पिछले कुछ टाइम से बिल्कुल गिरते हुए काफ़ी नीचे आ गया था प्राइस। 1900 के लेवल से ये stock 900 या 1000 के लेवल पे आ गया था। लेकिन अब एक पॉजिटिविटी की रैली आपको देखने को मिली होगी और पिछले हफ्ते एक बढ़िया बेहतरीन मूव आपको stock में देखने को मिला होगा, मैप माई इंडिया। अब इस stock को जब आपने इतना सारा डिटेल में देखा, समझा, तो मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पे stock के बारे में दिखाता हूँ। देखिए ये हमारे लिए बहुत ही बेहतरीन पॉजिटिविटी, ये कंसोलिडेशन आई और वो भी इस फर्स्ट टाइम हाई के यहाँ पे कंसोलिडेशन करेक्शन ब्रेकआउट, तो ये अपने पहले टारगेट की तरफ गया और बहुत ही आसानी से इसको अचीव किया। अब नेक्स्ट जोन, उससे नेक्स्ट जोन, आपको गया ये तो बहुत ही बढ़िया बात है, ये तो मैप माई इंडिया ने तो कमाल कर दिया। ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं, मैं आपको इसको छोटे टाइम फ्रेम पे लेके जाऊंगा डेली पे, क्योंकि ये stock जैसे नया stock है मार्केट में तो डेली पे 200 एस एम ए दिखने लग गया। दिखने के बाद प्राइस जो है 200 एस एम ए के न-, नीचे ही था और जैसे ही यहाँ पे 200 एस एम ए की साइकिल स्टार्ट हुई, ध्यान देना साइकिल की बात हो रही है, पॉजिटिव साइकिल, 200 एस एम ए की साइकिल स्टार्ट हुई और ये लेवल था 1200 के आसपास, 1200, 1223 के आसपास का एक पॉजिटिव साइकिल स्टार्ट हुई थी और एक नई उम्मीद जगी। नई उम्मीद जगते ही देखिए पहले टारगेट की तरफ कितनी आसानी से ये पहुंचा। अब अगला टारगेट कौन सा है, जैसे मैंने आपको कहा, ये अब देखिए डेली पे जाओगे तो अलग-अलग आपको स्विंग हाइज देखने को मिल रहा है, तो इस स्विंग हाइज को देखिए क्या है। अभी अगले टारगेट्स की तरफ अग्रसर हो रहा है धीरे-धीरे, कंसोलिडेशन करेक्शन करता हुआ मैप माई इंडिया। लेकिन मैप माई इंडिया के शेयर को जब आप देखोगे, ये stock देखिए, वैल्यू ऑफ डाटा कितना प्राइस था इसका, 1250 के आसपास, बारह ट्वेल्व ट्वेंटी सेवन के आसपास, देख रहे हो इस पार्ट को 1227 के आसपास, और दो सौ ढाई सौ का यहाँ पे स्टॉप लॉस नीचे बिल्कुल बॉटम वाला, और टारगेट देखिए और प्राइस किस तरीके से। और ये Video ज़्यादा पुराना नहीं, आपके सामने ये आया है जून 28 को, यानी कि आज से ठीक 2-3 हफ्ते पहले, और किस तरीके की कंसोलिडेशन चली। और अब आप फिर से अभी देख सकते हो डेली टाइम फ्रेम पे जून 28 का जो प्राइसिंग था 27 28 है, बिल्कुल यहाँ पे 1206, ये जोन देखिए ये जोन देख सकते हो जून अट्ठाईस उनतीस का, उसके बाद कंसोलिडेशन, फिर ये लेवल पार होता है यहाँ पे 1250 का, और सीधे सीधे आपको मिलती है बड़ी रैली। और डेली पे आप देख सकते हो किस तरीके से इंपल्स करेक्शन का फॉर्मेशन हुआ, जो हम फ्रैक्टल नेचर ऑफ मार्केट आपके सामने बार बार कहते हैं, फ्रैक्टल नेचर ऑफ मार्केट देखिए बिल्कुल। तो यहाँ पे क्या है, हमें लो रिस्क की, आप आरएसआई पे भी देख सकते हो इसी चीज़ को, लो रिस्क की अपॉर्चुनिटीज तैयार हो रही है, मोमेंटम हम ऑलरेडी यहाँ से आ चुके हैं। तो ये एक छोटा stock है मैप माई इंडिया, प्राइस के बाकी stock का अगर कंपैरिजन यहाँ पे रखते हो, लेकिन बहुत ही बेहतरीन, क्योंकि आईटी stock में एक पॉजिटिविटी आई, आईटी stocks में इस तरीके के साइकिल देखने को मिली थी। तो आप देखिए ये टारगेट, ये क्या कौन सा लेवल है, 1900 का लेवल, 1800 से 1900 की रेंज। उससे पहले के जोन्स हमारे पास है 1700, उससे पहले का जोन देखिए 1550, उससे पहले का जोन हम ऑलरेडी टच कर चुके हैं, देखिए देख रहे हो ये जोन। तो ये छोटी छोटी चीज़ें ज़रूर है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं कहूँगा। और प्राइस साइकिल ये हमको एक पॉजिटिविटी देती है, इस तरीके की चीज़ें लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी के बारे में हमें यहाँ पे मौका देते हैं कि किस तरीके से हम यहाँ पे लो रिस्क की अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब कर सकते हैं। ये तो एक stock है जिसकी हमने चर्चा करी, मैप माई इंडिया। और उम्मीद करता हूँ कि आपने ये Video अगर अभी तक नहीं देखा है तो आप ज़रूर इसको देखें और बहुत कुछ सीखें इस Video के माध्यम से। हम अगले stock की तरफ चलते हैं जो है मोदी सन्स लिमिटेड। मोदी सन्स 82 के लेवल पे पहुंच चुका है, माइक्रो कैप का stock है, लेकिन फिर भी अननोन stock है, बहुत कम लोग जानते होंगे इसको। बट जब ये कंसोलिडेशन है ऐसे stocks में देखने को मिलती है तो ये नज़र में जरूर आते हैं और हम आपके लिए इनके वीडियोस भी क्रिएट करते रहते हैं। अब देखिए, अब ये मोदी सन्स को देखोगे, जैसे मैंने आपको कहा कितना है 267। अब इसके प्राइस को देखिए, अब आप प्राइस के ऊपर चलते हैं। मैं ये stock का Video आपके लिए खास लेके आया था, क्यों? क्योंकि ये डेली के साथ साथ वीकली पे भी 200 SMA के पास और बहुत ही बेहतरीन तरीके से सपोर्ट लेके कंसोलिडेशन दे रहा था। बस ये कंसोलिडेशन आई और stock आपके सामने आया। अब आप देख सकते हो, रिलेट कीजिए इन दोनों कंसोलिडेशन को। इस कंसोलिडेशन को देखिए, इस कंसोलिडेशन को देखिए। मैं आपको यहाँ पे फिर से इन दोनों कंसोलिडेशन को देखते हैं, समझते हैं। देखिए ये वीकली का और ये डेली का क्या साइकिल स्टार्ट हो रही है। अगर आप ओवरऑल पर्सपेक्टिव से देखो तो जो डेली पे ये सिचुएशन थी, देखिए 200 SMA का बहुत ही बेहतरीन सपोर्ट और अब रैली। अब आपको हो गया ये तो क्या क्या रैली आई। देखिए रैली से पहले अगर आप देखोगे तो किस तरीके से चीज़ें यहाँ पे तैयार हुई, बनी, नीचे ऊपर stock गया, फिर एकदम ये 82 84 का गया, लेकिन जर्नी स्टार्ट हुई है, जर्नी स्टार्ट हुई है। लेकिन मैं आपको हमेशा यही कहता हूँ कि close to the moving average, हमेशा जहाँ पे भी एंट्री लेनी है मूविंग एवरेज के बिल्कुल पास लो तो रिस्क कम होता है। अब इसी stock को हम पुराने साइकिल से देखते हैं। ये देखिए इस stock को देखते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। माइक्रो कैप stock देख रहे हैं इस पार्ट को, 75 का ये लेवल था और ज़्यादा पुराना Video नहीं, तीन दिन एगो, थ्री डेज एगो, मतलब ट्यूसडे वेडनेसडे। और उसके बाद देखिए सीधे रैली, दो दिन हॉल्ट, 75 का वो प्राइस था और सीधे 95 के अराउंड का जो पहला टारगेट है 95 से 102 के अराउंड का, ये देख सकते हो क्लियरली लिखा हुआ है। और अभी बिल्कुल उसी पाथ पे अग्रसर है। और क्यों? क्योंकि ये बड़े टाइम फ्रेम का चार्ट है। बड़ा टाइम फ्रेम ये है आपका मंथली, वीकली, डेली का। मंथली भी एक बहुत ही बढ़िया रैली आपको देखने को मिली, उसके बाद ये मूव स्टार्ट हो रहा है, देख रहे हो बहुत ही बेहतर बढ़िया रैली, बहुत ही बढ़िया करेक्शन। करेक्शन में आप देखोगे तो इक्वल लोज, अलग तरीके का एक सिचुएशन देखिए, इक्वल लोज के बाद जो है ये स्टार्ट हो रहा है, नई कंसोलिडेशन यहाँ पे हमें देखने को मिली। तो ये इससे जो उम्मीद होगी वो ये आ, मैं कहूँगा 30-40% की ये उम्मीद नहीं होगी कि यहाँ से 70 से पहुँच गया सीधे 100 पे और 100 105 पे और हमारा सीधे सीधे 50% हो गया, ये उम्मीद नहीं होगी। हाँ, ये पहला टारगेट जोन है जरूर, 110, 100 से 105, 90 से ऊपर के पहला टारगेट जोन है, बट इससे उम्मीद बड़ी होगी क्योंकि इसने इससे पहले भी बड़ी करेक्शन, बड़ी रैली दी है जो कि सीधे 20 से 100 के लेवल पर, यानी कि 5 गुना ये हुई है। तो इससे इसी तरीके की एक्सपेक्ट हुई कि भाई यहाँ से 70 से ये 300, 350 के लेवल तक जाए, बट वो मंथली टाइम फ्रेम है। अगर आप देख सकते हो कि पिछली रैली को पूरा ऊपर तक जाने में, क्योंकि उस टाइम पे मार्केट में फास्ट पेस थी, जब गिरने के बाद एकदम रैली हुई थी, तो मार्च 2020 से लेके जो इसका हाई है वो दिसंबर 2021 है, डेढ़ साल लगा इस रैली को। उसके बाद देखिए कितनी कंसोलिडेशन देखने को मिली। तो इससे उम्मीद भी इसी तरीके से लगाई जाएगी कि हाँ ये जो रैली आई वो साल दो साल चले यहाँ पे और तब जाके ये हमारे पूरे टारगेट को अचीव करता है कि हाँ ये इम्पल्स जो है अब ये खत्म हो चुकी है, अब करेक्शन का टाइम आएगा, तो इसीलिए प्रॉफिट बुक करना बनता है। अगली जब इम्पल्स बनेगी करेक्शन के बाद फिर उसमें सवार होंगे। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें ज़रूर है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इन वीडियोज़ के माध्यम से हम बार-बार आपको एक चीज़ के ऊपर फोकस करने के लिए कहते हैं कि भाई जो हमारा 200 SMA की साइकिल स्टार्ट होती है, वीकली डेली की कॉम्बिनेशन बहुत ही खतरनाक होते हैं और उसमें बड़ी रैलीज आपको देखने को मिलती है, रिस्क कम होता है और हमें टाइम भी मिलता है, क्योंकि वीकली पे कंसोलिडेशन मतलब बहुत टाइम। आप इसी stock को देख लीजिए, मई 2023, 15 मई 2023 से 15 जुलाई 2023 तक ऑलमोस्ट मई से जून आया, जून से जुलाई आया, 2 महीने की कंसोलिडेशन ही थी। तो कहीं पे एक महीने की, कहीं पे 2 महीने के तरीके से कंसोलिडेशन देखने को मिलते हैं, फिर आपको बड़ी रैली देखने को मिलती है। और अभी बड़ी रैली है जो स्टार्टेड है अभी, क्योंकि इसका मूव जो है वो बहुत दूर का है, बट स्टॉप लॉस अब मान लो आपने 75-76 पे एंट्री किया तो आपको पता है आपका स्टॉप लॉस कितना, 10 पॉइंट का मात्र स्टॉप लॉस। तो अगर ये टारगेट भी आप अचीव कर रहे हो तो सीधे सीधे 30 पॉइंट के अराउंड का टारगेट है, 30 के अराउंड का, 25 के अराउंड का, तो आपका ईजिली जो है वो लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी की कैटेगरी में ही आया। और क्योंकि माइक्रो कैप stock है तो मैंने आपको हमेशा कहा कि माइक्रो कैप कैटेगरी के stock में हमेशा जो है आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो कम होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लोअर सर्किट अपर सर्किट वाली सिचुएशन भी होती है, तो इस हिसाब से उस रिस्क को भी ध्यान में रखना होता है। वाइंड अप करता हूँ Video को, आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए और कमेंट के थ्रू हमें भी मोटिवेट करते रहे अगर आप इन वीडियोज़ के माध्यम से कुछ सीख रहे हो तो। And thank you, thank you for watching the video.